नमस्कार, मैं डॉक्टर रोहित आनंद। वर्तमान वीडियो में यदि आपकी कुंडली में अष्टम भाव यानी कि मृत्यु के स्थान पर शनि आके विराजित हो जाते हैं तो उसके कुप्रभाव से बचने के लिए आपको क्या उपाय करने चाहिए, इसके बारे में जानकारी प्रदान करूंगा। तो यदि आपके आठवें भाव में शनि हैं तो आपको गले में चांदी की चेन धारण करनी चाहिए। घर में काला कुत्ता पालें और उसका ध्यान रखें। सोमवार के दिन अपनी क्षमता अनुसार आप यदि चावल का दान करते हैं तो ये लाभ प्रदान करेगा। इसके अतिरिक्त शनिवार के दिन यदि आप आठ किलो उड़द एक काले कपड़े के अंदर बांध के नदी पर ले जाएं और उस बंधन को खोल करके, गांठ को खोल करके काले कपड़े की, और उस सारी काली उड़द को, साबुत उड़द को यदि आप नदी में प्रवाहित कर देते हैं तो ये आपके लिए सकारात्मक सिद्ध होगा। इसके अतिरिक्त आपको मांस मदिरा का त्याग करना है, इसका सेवन बिल्कुल नहीं करना है। ये इनमें से अधिकतर बातें यदि आप अपना सकते हैं और जो भी उपाय आपके सामर्थ्य अनुसार है उसमें से कोई भी एक उपाय का यदि आप पालन करते हैं, उसको अपनाते हैं, तो निश्चित तौर पे जो भी कुप्रभाव अष्टम भाव का शनि आपको दे रहा है उससे आपको मुक्ति प्राप्त होगी। आशा करता हूं ये सभी जानकारी आपको पसंद आई होगी, आपको लाभान्वित करेगी। आप सभी ने मुझे सुना, इसके लिए आपका आभार। नमस्कार।